नमस्कार दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे गाउं के बारे में बताने जा रहे हैं जहांपर याने किसी समय में बोने लोग याले लिपोट लोग रहा करते थे बच्पन में बात हैरान करने वाली लगती थी कि बोने इंसान कैसे लगते होंगे मन में ये सुआल वी उठता था कि इतने छोटे छोटे इंसान होते भी हैं या फिर कहानियों में इनका जिकर मिलता है क्योंकि इतने छोटे इंसान तो होते ही नहीं लेकिन आज हम आपको एक ऐसे सत्से रूब रूब करवाएंगे जिसके बाद बोनों को लेकर आपके सोच एकदम बदल जाएगी सन 2005 में इरान के ए गाउं में मातर 25 सेंटिमीटर लंबाई वाली एक मम्मी मिली थी गहन अधियन और पुरातत्विक खोजों से पता चला है कि प्राचिन सम्मे में एक बोनों का सहर हुआ करता था जो अब इरान के अंदर आता है हम जिस गाउं के बारे में बात कर रहे हैं उसे माखुनिक गाउं के नाम से जाना जाता है आज से क्रीब डेड़ सो साल पहले इरान के गाउं में बोने लोग रहते थे माखुनिक इरान अफगांदिस्तान सीमा से करीब 45 किलो मिटर दूर स्थित है 25 सेंटिमीटर की इस मम्मी के मिलने के बाद ये एकिन पुखता हो गया कि इस गाउं में बहुत कम लंबाई वाले लोग रहते थे इस गाउं में बने पुराने गर आज भी इस बात की याद दिलाते हैं कि यहां बहुत कम लंबाई वाले लोग रहा करते थे इस प्राजन गाउं में करीब दोस्तों के आसपास गर हैं जिन में से 70 से 80 गर ऐसे हैं जिन की उन्चाई बहुत ही कम है इन गरों की उंचाई महज देड़ से दो मीटर तक ही है अगर इन गरों की छट की बात की जाए तो ये छट एक मीटर और चार सेंटी मीटर की उंचाई पर बनी हुई है इसे साब तोर पर जाईर होता है कि कभी हाँ पर कम लंबाई वाले लोग रहते थे इन गरों में लकड़ी के दुरवाजे बने हुए हैं और एक ही तरफ खिड़कें बनाई गई हैं ये गर भहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं लेकिन गर में एक बड़ा कमरा बना गया है जो लिली पुटों के लिए प्रियाप्त है इसके लावा यहां 10 से 14 वरग मीटर का एक बंडार ग्रह हैं जिसे कादिग के नाम से जाना जाता है यहां मुख्यरूप से अनाज रखा जाता था इन गरों के कौने में एक मिट का चुला बना होता था जिसे करशक के नाम से जाना जाता है इसके लावा इसी कमरे में सोने के लिए थोड़ी सी जगए भी बनाई गई है हालां कि आज इस गाउं के हालात काफी अत्तक बदल गए है सडकों की वज़े से ये गाउं इरान के दूसरे इलाकों से भी जुड़ गया है फिर भी यहाँ जिंद्य असान ही है सूके की वज़े से यहाँ खेती करना बहुत ही कठीन काम है यहाँ पर मिली मम्मी को लेकर लोगों के बारे में ऐसा भी माना जाता है कि ये मम्मी समय से पूर पैदा हुए किसी बच्चे की भी हो सकती है जिसकी 400 साल पहले मोत हुई होगी वो इस बात पर विश्वास नहीं करते कि माखुनिक गाउं के लोग बोने थे दरासल माखुनिक एरान के दूर दराजगा एक सूखा हुआ इलाका है इस गाउं में चंद अनाज जैसे सों, सलजम, बेर और खजूर जैसे फल की खेती होती है इस इलाके के लोग पूरी तरह से साकाहरी बताई जाते हैं स्रीर के विकास के लिए जिन पोश्टिक तत्वों की जुरूरत होती थी वो इस इलाकों के लोगों को नहीं मिल पाई थी यही वज़े रही होगी कि यहां के लोगों का सारे कास पूरी तरह से नहीं हो पाया था और यहां के लोग बोने पैदा होते थे मुझे उमीदेंगे आपको यह जानकारी पसंदाई होगी अगर आप ऐसी ही और भी जानकारी को जानाना चाते हैं तो आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बैल आइक मों को दिबागार आल पर क्लिक कर लें क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसी जान कर्या लेग राते रहते हैं जो आपके लिए knowledgeable है Thanks for watching this video